नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं डेली स्वैग का वीडियो है और इसका टाइटल है Pakistani Hindu refugees in Jodhpur celebrate CAA notifications, Pakistani public reaction. तो जी देखिए, सिर्फ पाकिस्तानी हिंदुओं ने ही खुशी नहीं मनाई है, इसमें अफगानिस्तान से आए सिख भी शामिल हैं, इसमें और भी देशों से आए दूसरी कम्युनिटीज़ के लोग भी हैं। और ये उन माइनॉरिटीज़ को जो हमारे पड़ोसी देशों में, अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, यहाँ पर जिनको प्रॉब्लम है, परसिक्यूटेड हैं, जिनके ऊपर जुल्म किया जा रहा है, उनके सिटीजनशिप के लिए, उनको इंडियन सिटीजनशिप के लिए इस कानून को लाया गया है। अब इसमें बड़ा बवाल चल रहा है कि जी तो एंटी मुस्लिम है, अल जजीरा कहता है जी एंटी मुस्लिम लॉ है, कई करती है, जबकि मुसलमानों से इसका कोई लेना देना ही नहीं। भाई माइनॉरिटीज की बात हो रही है तो जिस देश में, पाकिस्तान में मुसलमान मेजोरिटी में है, उनको मदद की जरूरत नहीं है ना। अफगानिस्तान में मुसलमान मेजोरिटी में है, उनको मदद की जरूरत नहीं है ना, उनको हेल्प की जरूरत नहीं है ना, उन पर जुल्म नहीं हो रहा ना। बांग्लादेश में जो मुसलमान है वो तो मेजोरिटी में है, उनके ऊपर जुल्म नहीं हो रहा ना। जुल्म किसके ऊपर हो रहा है? बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहा है, अफगानिस्तान में सिखों पर हो रहा है, पाकिस्तान में हिंदुओं पर, ईसाइयों पर, सिखों पर हो रहा है। तो उनको सिटीजनशिप देने में और ज़्यादा आसानी हो जाएगी भारत की, अगर वो नागरिकता लेना चाहें। पहले से भी नागरिकता का कानून है, लेकिन ये इसमें इसको फास्ट ट्रैक किया गया। अब इस पर हो हल्ला मचाए, मचाते रहिए। मैं तो कहता हूं कि पाकिस्तान वालों आप भी कर लो, जो यहाँ पे जिन लोगों को परेशानी हो, यहाँ की जो माइनॉरिटीज हैं खासकर मुसलमान, अगर उनको परेशानी है तो आपके यहाँ जाकर सिटीजनशिप ले लें। देखते हैं कितने मुसलमान जाते हैं यहाँ से, ये भी तो देख लें भाई। बड़ा आप कहते हो कि जी हम तो मुसलमानों के भाई हैं, भारत के मुसलमानों के भाई हैं, ये हैं वो हैं, तो भाइयों के लिए कुछ करो यार। फिर देखो इधर वाले क्या जवाब देते हैं आपको। चलिए वीडियो देखते हैं, डेली स्वैग का वीडियो है, उनका क्या कहना है।
वालेकुम सलाम।
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह।
नाम आपका?
अफजल।
क्या करते हैं?
ड्राइविंग करता हूँ।
ज़बरदस्त। बात करने का पर्पस ये है कि क्या हमारे मुल्क में हमारी अकलियतें अकलियतें माइनॉरिटीज़ क्या सेफ हैं?
जी बिल्कुल, क्यों नहीं सेफ है।
क्या उनको उनके हकूक मिल रहे हैं?
बिल्कुल, क्यों नहीं है।
अच्छा, क्या अगर हिंदुस्तान आज उन्हें ऐलान कर दे कि भाई जो भी यहाँ पर सिख, हिंदू, ईसाई रहते हैं वो हमारे मुल्क में आ जाए, उनको हम सिटीजनशिप देते हैं, क्या हमारी अकलियतें पाकिस्तान छोड़कर हिंदुस्तान जाना पसंद करेंगी?
हर लिहाज से, हर लिहाज से। कभी भी नहीं जाएंगे वो, बल्कि वो अगर ऐसा बोलेंगे तो इंडिया वाले जो लोग हैं ना, अक्सर हमारा रेंटे कार का काम है, हम उधर से सिख वगैरह जो आते हैं माइनॉरिटी उनके साथ जाते हैं ना, तो वो पाकिस्तान में आके वो खुश होते हैं। वो कहते हैं कि इंडिया वालों ने हमारे साथ ज़्यादती की है, हमारे पंजाब के साथ जोड़ना चाहिए था। उनकी रियलिटी यही है, आवाज़ है उनकी।
पंजाबी जो कहते हैं वो ये कहते हैं कि हम पंजाब के साथ, हमें पाकिस्तान के साथ मिलना चाहिए था।
जी बिल्कुल, जो सिख में उनकी अक्सरियत यही कहती है कि हमारा इन्होंने गलत बीच में दीवार नहीं होनी चाहिए हमारे।
सर, हिंदुस्तान ने आज ना सिटीजनशिप के लिए तीन मुल्कों को ऑफर्स दिया है। पाकिस्तान के जो माइनॉरिटीज़ रहती हैं उनको नेपाल और उसके अलावा बांग्लादेश की, और बताया जा रहा है कि इन लोगों के जो जो जो
नेपाल, नेपाल में क्या है भैया? नेपाल में कोई दिक्कत नहीं है, नेपाल में माइनॉरिटीज परसिक्यूटेड नहीं है भाई। ये गलत खबर फैला रहे हो आप नेपाल के बारे में, हमारे बिरादरान मुल्क के बारे में, हमारे भाई वाले देश के बारे में ऐसी गलत खबरें मत फैलाइए भाई। नेपाल में कौन सी माइनॉरिटी परसिक्यूटेड है भाई? नेपालियों देखो ये पाकिस्तानी क्या कह रहे हैं भाई, कमाल की बात है यार।
जो यहाँ पर सिख हिंदू ईसाई कम्युनिटी रहती है वो हिंदुस्तान जाने के लिए तैयार भी हैं बहुत सारे लोग।
नहीं, कभी भी नहीं जाएंगे, क्योंकि आप देखें जब भी कोई ऐसा हादसा सानिया होता है पाकिस्तान में, मसीह बरादरी के साथ ऐसा होता है, वो यकजहती के साथ, हत्ता कि हमारे मुसलमानों की मस्जिद वगैरह के साथ मदरसों में हमला होता है, उस तरह से रिएक्शन नहीं होता जो सेफ्टी तहफ़्फ़ुज़ इनको दिया जाता है।
अच्छा, मतलब अब पाकिस्तान में जो हिंदू माइनॉरिटी हिंदू लोग हैं वो बहुत खुश हैं।
ये चीज़ है। जी जी, क्यों नहीं है, गवर्नमेंट इनको हर तरह के फैसिलिटेट करती है।
मतलब हिंदुस्तान जितने मर्जी ऑफर्स दे दे वो यहाँ छोड़कर नहीं जाएंगे।
सर वो नहीं जाएंगे ना, वो कैसे जाएंगे जब इनको इधर नुमाइंदगी मिल रही है, असम्बली में नुमाइंदगी मिल रही है, प्रोफेशनल असम्बली में, पंजाब असम्बली में, हर लिहाज से वो कर रहे हैं, तो कैसे जाएंगे?
सर एक छोटी सी वीडियो बड़ी वायरल हो रही है जो कि आपको देखना चाहिए, जोधपुर के अंदर है, जो कि हमारे पाकिस्तान के अंदर है। ये देखिएगा, ये अब हिंदू कम्युनिटी उनके ऐलान कर,
जोधपुर के अंदर है जो कि हमारे पाकिस्तान के अंदर है, जोधपुर पाकिस्तान में है। ये तो नई बात सुन ली यार मुजम्मिल भाई, ये तो नई बात बता दी आपने, कमाल ही हो गया।
करने के बाद कि हम इंडिया जाएंगे, देखे ढोल बजा के डांस कर रहे हैं।
नहीं, ऐसा नहीं होगा। वो कुछ कुछ चंद ऐसे लोग हैं जो साजिशी होते हैं, लेकिन जो माइनॉरिटी है जिनका फैमिली सेटअप ये वो हर चीज़ें इधर है, वो कैसे जाएंगे?
वो ये हिंदू कहते हैं कि भाई पाकिस्तान में हमें राइट्स नहीं दे रहे, ये आप सुन सकते हैं।
नहीं, ये सो ये मीडिया के लिहाज से बस एक इंतशार फैलाने वाली बात है।
अच्छा, मतलब राइट्स सब दे रहे हैं।
आप आप माइनॉरिटी में जाके किसी को भी पूछेंगे ऐसा नहीं होगा।
तो क्या यहाँ पर हमारे जो मैं सवाल पूछने लगा हूँ ये थोड़ा सा सेंसिटिव होगा, क्या हमारे यहाँ पर मौजूदा टाइम के अंदर जो हमारे मुसलमान भाई हैं हम लोग को इंसाफ मिल रहा है हमारी गवर्नमेंट की तरफ से?
वो तो नहीं है, लेकिन आप माइनॉरिटी के लिहाज से जो बात कर रहे हैं उनको मिल रहा है, हमें नहीं उतना नहीं किया जाता फीडबैक जितना उनको किया जाता है।
आप एक अंदाज़ा लगाएं कि एक मेजोरिटी को नहीं मिल रहा तो माइनॉरिटीज़ को कहाँ से मिलेगा? फॉर एग्जांपल कि यहाँ पर अब हमारे मुल्क से पाकिस्तान से हमारे अपने लोग ही छोड़ छोड़ कर बाहर क्यों जा रहे हैं?
वो तो इसलिए जा रहे हैं ना कि हमारी जो गवर्नमेंट है, हमारे जिस नाम से हमें पाकिस्तान इंडिया के अलहदा किया गया है, उस लिहाज से ये जो हमारे सियासतदान हैं, ब्यूरोक्रेट हैं, इन्होंने मुल्क को अपने हाथ में लिया हुआ है, ठीक है। इनके जो फ़ायदे की चीज़ें होती हैं ये अपने लिए सब चीज़ें करते हैं, जो कौम के लिए होती हैं उनके मीडिया की हद तक होती हैं चीज़ें, लेकिन चीज़ें जब जो अमल दरामद होता है वो चीज़ें नहीं होती।
हमारे आप देखेंगे कि जो हमारे मुल्क का असासा नौजवान तकरीबन पिछले साल की बात बताऊं तो तकरीबन 20 लाख, इस साल की बात बताऊं तकरीबन 35 लाख से ज़्यादा नौजवान मुल्क छोड़कर जा चुका है।
बिल्कुल ऐसे ही है। उसमें ये
तो इस तरह क्या क्या इस तरह से ये मुल्क तरक्की करेगा?
उसमें सिर्फ ये चीज़ है कि जो हमारे बरसर इक़्तिदार लोग हैं ना, उनके बच्चे अच्छी एजुकेशन में जाते हैं, उनके लिए फ्यूचर अच्छा हो जाता है। अब मैं एज एक ड्राइवर हूँ, मेरा बच्चा बीकन उसमें नहीं पढ़ सकता, एल जी एस में नहीं पढ़ सकता। अगर मैं उसको पढ़ा भी लूँगा ऐसा, उसको ना scholarship मिल सकती है, ना उसको बाहर जाने के लिए कुछ चीज़ मिल सकती है।
बिल्कुल सही हो गया।
तो इसलिए हमारे जो बरसर इक़्तिदार है उन्होंने ये चीज़ें अपने हाथ में ली हुई है।
इसीलिए उनके साथ तो आप देखें, फ़र्ज़ करें कोई भी M N M P होगा, उसका बच्चे जब ब्रिटिश में पढ़ रहे होंगे, वो ब्रिटिश वालों के साथ कैसे सख्ती बात करेगा? नहीं करेगा ना बात। वो कौम को कहेगा अमेरिका के खिलाफ बोलो, खुद नहीं बोलेगा। ठीक है, ये एक चीज़ है जिसकी वजह से कौम जो है तनाव का शिकार है।
सर हमारे माइनॉरिटी के, सर देखिए मैं माइनॉरिटी की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि पूरी दुनिया देखती है मेरे चैनल को, पूरी दुनिया से लोग देखते हैं। सर यहाँ पर हमारी माइनॉरिटी कहते हैं कि हम लोग बड़ी पोस्ट में नहीं जा सकते, जिस तरह से मुल्क के वज़ीर आज़म नहीं बन सकते, कोई नॉन मुस्लिम वज़ीर आज़म नहीं बन सकता और जनरल मेजर नहीं बन सकता, मेजर जनरल।
बिल्कुल ऐसे ही आप सही कह रहे हैं, क्योंकि इसमें असल चीज़ ही यही है ना कि अब जब फ़र्ज़ करें मैं अप्लाई करूँगा अपने बेटे का, मुझे कहा जाएगा जी मेरिट। अब जैसे हमारे कैंडिडेट है जो हुक्मरान बने वो कहते हैं हम मेरिट को, मेरिट पे जो बच्चा होगा उसको लैपटॉप मिलेगा, उसको ये चीज़ मिलेगी। जब हम आगे जाके देखते हैं मेरिट नहीं होता, उधर पहले लिस्ट तैयार होती है, इस चीज़ पे आगे वो क्या करेगा, उस वजन हो जाता है फिर।
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि जो राइट्स हमें नहीं मिल रहे तो वो माइनॉरिटीज को कहाँ से मिलेंगे?
माइनॉरिटी को नहीं मिलेगा, तहफ़्फ़ुज़ के लिहाज से माइनॉरिटी को ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ हमसे ज़्यादा
अच्छा, तहफ़्फ़ुज़
अरे चल, फालतू की बात करता है। जानबूझ के जो सवाल पूछा गया उसका जवाब आपने नहीं दिया। सवाल पूछा इन्होंने कि क्या आपके यहाँ, अब इन्होंने सवाल भी थोड़ा सही से पूछते ना, कि क्या यहाँ पर कोई नॉन मुस्लिम प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, नॉन मुस्लिम प्रेसिडेंट बन सकता है, non Muslim army chief, navy chief, air force chief बन सकता है? तो अब समझ में आता ना। एक या तो इनको सवाल का जवाब समझ में नहीं आया, सवाल समझ में नहीं आया, या फिर ये घुमा दिया इन्होंने बातों को। बातों को घुमाने में तो पाकिस्तानी माहिर है।
आपने कहा कि इतना ज़्यादा है, तो हमारे जड़ावाला के अंदर वाक़या हुआ, कराची के अंदर दो मंदिर डिमोलिश कर दिए हमारे लोगों ने, दो मंदिर को तोड़ दिया, तो तहफ़्फ़ुज़ तो नहीं ना हुआ ये। ये यहाँ पर जब हम अपनी माइनॉरिटी को, अपने नॉन मुस्लिम लोगों को हिफाजत में नहीं रखेंगे वो तो जाएंगे ही जाएंगे।
नहीं, उसमें ये चीज़ है ना, आप देखें ये यूहन्नाबाद वाक़या हुआ था, ठीक है, यूहन्नाबाद यूहन्नाबाद वाक़या जब हुआ तो पूरे मुल्क को इन्होंने बंद कर दिया, ठीक है।
जो बम ब्लास्ट हुआ था,
ऐसे ही हमारे मुसलमानों की मस्जिद मदरसे हज़ारों तबाह हुए हैं, हमारे मुसलमानों ने तो ऐसा कुछ नहीं किया, ना मुल्क जलाया, ना रोड बंद किए, ना मुल्क के ख़िलाफ़ कुछ किया। तो देखें ना, अब तहफ़्फ़ुज़ है तो उनके लिए गवर्नमेंट भी एक्शन में आई, हमारे लिए एक्शन में नहीं आई।
बिल्कुल सही हो गया। यहाँ से
पाकिस्तान में मुसलमानों की मस्जिद किसने गिरा दी भाई? अरे बाप रे बाप, ये तो पहली बार सुन रहा हूं मैं। ये काउंटर क्वेश्चन मुजम्मिल भाई को करना चाहिए था कि पाकिस्तान में मस्जिदों को तोड़ दिया गया, डिमोलिश कर दिया गया, कैसे?
यहाँ से अभी उन्होंने जो ऐलान किया, यहाँ से आपका कहने का मतलब है कोई भी नहीं जाएगा मुल्क छोड़कर, ना सिख ना ईसाई ना क्रिश्चियन,
बिल बिल्कुल नहीं जाएगा। जिस बंदे की सिटी अपनी सिटिंग है, बिजनेस है, रियल्टी है, फैमिलीज है, मेंबर है, सारी चीज़ें छोड़ के कैसे तनहा तनहा बंदा जाएगा?
मतलब कोई भी नहीं जाएगा।
कोई भी नहीं जाएगा।
बिल्कुल सही। मैं आगे जाना चाहूँगा। अंकल जी कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ बेटा, तबीयत ठीक नहीं मेरी, तबीयत नहीं ठीक।
नहीं बात कर सकते? अच्छा, आप में से कोई कर सकता? इधर इस तरफ आ जाए। क्या करते हैं आप?
ये मैं मिस्त्रियों का काम करता हूँ।
अच्छा, यहाँ से अगर हमारे जो अकलियती भाई हैं, जो जैसे करके सिख, ईसाई, हिंदू, अगर उन्हें इंडिया की सिटीजनशिप मिल जाए, इंडिया की शहरियत मिल जाए, तो क्या यहाँ से हमारे माइनॉरिटी लोग जाएंगे वहाँ पर?
नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे। अगर आपको वीज़ा मिलता है अमेरिका का या दुबई का या सऊदी अरेबिया का या कहीं भी कंट्री का जहाँ पर ज़िंदगी के सहूलियात आपको ज़्यादा दी जाए, क्या आप वहाँ पर जाएंगे छोड़कर पाकिस्तान को?
सर देखें ना, जहाँ पे हमारा बसेरा हुआ है हमने तो वहीं पे रहना है, जहाँ पे हमारी पैदाइश है, जहाँ पे हमारे बाप दाद सब कुछ यहाँ पे थे, तो हम यहाँ पे छोड़ के कैसे दूसरी जगह पे जा सकते हैं?
बिल्कुल सही हो
अच्छा, तो जब पाकिस्तान बना तो आपके बाप दादा यहां से छोड़ के दूसरी जगह कैसे चले गए? पाकिस्तानी अपने आप को काउंटर करने में बड़े माहिर हैं यार। जब ये बात थी तो पाकिस्तानी उधर से इधर से छोड़ छोड़ के क्यों गए जो पाकिस्तान में जाके बसे? वो भी यहीं रहते इस लॉजिक के हिसाब से, तो हम क्यों जाएंगे पाकिस्तान?
गया, बिल्कुल सही। क्या आप यहाँ से ज़िंदगी आपको फॉर एग्जांपल का कोई कंपनी आती है, कंपनी आपको ये कहती है कि भाई आप हमारे पास आओ, हमारे मुल्क में आओ, हमारे मुल्क में आओगे आपको अच्छी जॉब देंगे, सही है, आपको ज़िंदगी का रोज़गार रोज़गार अच्छा मिलेगा, आपके बच्चों को तालीम अच्छी मिलेगी, तो क्या आप नहीं जाएंगे वहाँ पे?
जी। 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 सर नहीं जाएंगे, हम अपने मुल्क को छोड़ के नहीं जाएंगे। देखो हमारा लीडर भी तो बैठा है ना, इमरान खान साहब, वो भी तो बैठा है ना, हम भी नहीं छोड़ के जाएंगे, जो कुछ मर्जी हो जाए,
बिल्कुल सही, जो कुछ
अच्छा, तो इमरान खान के बच्चे कहाँ हैं वैसे? कहाँ पले बढ़े, किधर पले बढ़े, कहाँ पढ़े, कहाँ रह रहे हैं, किधर हैं? कुछ ख्याल होगा आप लोगों को?
जो कुछ मर्जी हो जाए, मतलब हिंदू।
जो कुछ मर्जी। हम इतना जलील हो रहे हैं इस पाकिस्तान में, फिर भी हम छोड़ के नहीं जाएंगे। ये हमारा अपना मुल्क है, हम कभी भी छोड़ के नहीं जाएंगे,
अच्छा सर, अ, क्या माइनॉरिटी भी नहीं जाएंगे छोड़ के, जो अकलियत भी नहीं जाएंगे?
नहीं जाएंगे सर। यहाँ से आप किसी को भी कह देना, जो सच्चा पाकिस्तानी है ना, वो कभी ये नहीं कहेगा कि मैं यहाँ पे चला जाऊँ।
सर अ, सर सिख ईसाई हिंदू तो खुश हो रहे हैं कि भाई हमें इंडिया जाने का मौका मिलेगा।
सर वो ऐसे कह रहे हैं कि हम जा रहे हैं, लेकिन कोई भी नहीं जाएगा, जिसका बसेरा हुआ वो यहाँ पे।
अच्छा, मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहूँगा, कोई खुश नहीं ना लगता आपको होगा।
जी
ये देखें, ये पाकिस्तानी है भाई जो कि खुश हो रहे हैं कि भाई अब इंडिया जाने का मौका मिलेगा। मैं देखे, ये देखे ढोल बजा के ढोल धमाका कर रहे हैं।
वो सर
अब देखिए, इससे ना ये गलत खबर दे रहे हैं आप, फेक न्यूज दे रहे हैं मुजम्मिल भाई आप। और इससे पता है क्या होगा? आपके पाकिस्तान में जो हिंदू लोग हैं उन पर जुल्म बढ़ेंगे। अब ये वो पाकिस्तानियों का वीडियो दिखा रहे हो जो ऑलरेडी भारत आ चुके हैं। ये वो पाकिस्तानी नहीं है ढोल नगाड़े बजा रहे हैं जो पाकिस्तान के भीतर हिंदू मौजूद हैं। ये वो हिंदू हैं जो वहां से अपनी जान बचाकर भागकर पहुंच चुके हैं, जोधपुर में रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं। ये गलत खबर दे रहे हो आप, फेक न्यूज दे रहे हो आप। ये देखकर लोग और भड़केंगे पाकिस्तान में, और भड़केंगे जो उनको आसपास हिंदू मिलेंगे उनकी पिटाई लगाएंगे ये लोग।
आप अपने देश के हिंदुओं पर खतरा बढ़ा दिया आपने ये बात कह के। आपने क्लियर क्यों नहीं किया कि ये वो पाकिस्तानी हिंदू हैं जो भारत पहुंच चुके हैं? या तो आपने जानबूझकर ये बात नहीं बोली है या आपको ये बात पता नहीं है। तो बिना जाने बूझे आपने ये बात कही और ये बहुत बड़ा थ्रेट आपने पाकिस्तान में रह रहे हिंदुओं के लिए किया है, बहुत बड़ा थ्रेट। या दूसरी माइनॉरिटीज है उनके लिए भी आपने थ्रेट क्रिएट कर दी है। मुजम्मिल भाई, आप इस बात को सेंसिटिविटी को समझो, ये बहुत सेंसिटिव मामला है। ये जो ढोल नगाड़े वाला वीडियो आप दिखा रहे हो ये भारत की जमीन पर हैं, वो पाकिस्तानी हिंदू भारत आ चुके हैं, पिछले कई सालों से भारत में रह रहे हैं।
सर ये ऐसे ही है जैसे कि यहाँ पे अब मैं इंटरव्यू दे रहा हूँ, दस लोग और खड़े हो गए, ऐसे ही लोग हैं। एक एक बंदा जा रहा होगा, एक बंदा जा रहा होगा तो दस ऐसे ही होंगे उसके साथ।
मतलब आप मानते ही नहीं है। अच्छा, कल खबर आ जाती है कि भाई कि सिटीजनशिप के वीजे खुल गए हैं, यहाँ से पाकिस्तानी जा रहे हैं जो कि पाकिस्तानी हिंदू सिख ईसाई जा रहे हैं, फिर क्या करेंगे?
जी जी, हम क्या करेंगे? अब वो अपनी खुशी से जाते हैं तो जाएं, ठीक है ना, हमारा मुल्क है, हम तो रहना है, हमने तो रहना है।
हाँ सही बात, बिल्कुल सही हो।
अगर वो अपनी खुशी से यहाँ पे रहते हैं तो रहें, नहीं रहते तो अपने घर चले जाएं।
मैं किसी और की तरफ जाना चाहूंगा, आप बात कर सकते हैं? नहीं कर सकते? आप आएंगे एक मिनट? कैसे हैं आप?
शुक्र अल्लाह का भैया।
ठीक ठाक है। क्या सिटीजनशिप दी जाए हिंदुस्तान की, का हमारे जो नॉन मुस्लिम्स हैं, क्या यह मुल्क छोड़कर हिंदुस्तान जाना पसंद करेंगे या नहीं?
नहीं, अगर वो चाहते हैं तो यहाँ से जाना चाहें तो जा सकते हैं वो, लेकिन हमारा तो मुल्क सलाम मुल्क है ना। हम तो अपने मुल्क पे जो गैर मुस्लिम में उनको भी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन हमारे जो हुक्मरान हैं वो उन पर डिपेंड किया जाता है, वो किस लिहाज से उनसे डिपेंड करते हैं।
गुजारा कैसा चल रहा है?
लेकिन शुक्र अल्लाह का गुजारा बस मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, जो चल रहा है सब दुनिया के साथ है।
मेहनत मजदूरी करके क्या गुजारा और गुजर बसर सही हो रहा है?
बस क्या करें, जो हम लोगों ने अच्छा खा लिया है, अच्छा पहन लिया है, जो हमारे आगे जनरेशन बच्चे हैं वो वो पहन नहीं सकते ना वो खा सकते, क्योंकि माहौल जो जो चल रहा है ना यही चलते रहना और ये चेंज नहीं हो सकता, क्योंकि ये हमारे जो हुक्मरान है ना, जैसे हम अवाम है वैसे ही हुक्मरान है, ठीक है।
क्यों?
जो हम जो कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, वैसे वो भी कर रहे हैं, क्योंकि इसलिए कि ये
तो क्या ये हालात बेहतर की तरफ जा सकते हैं या बेहतर हो सकते हैं?
नहीं, मैं ये नहीं मैं कुछ कह सकता, लेकिन मुझे नहीं लगता ये कुछ बेहतर हो, ऐसे ही रहेंगे।
तो क्या ये पूरी दुनिया में महंगाई है या पाकिस्तान में ही है?
नहीं, ये सिर्फ पाकिस्तान में देखें कि ये रमज़ान का माह है और हर मुसलमान रोज़ा रख रहा है, नमाज़ पढ़ रहा है, तरावी कर रहा है, लेकिन ये देख हर चीज़ का रेट बढ़ा दिया गया है, ठीक है। गैस देख ले बीस रुपये के जी बढ़ा दी है, क्योंकि चूल्हा कैसे चलेगा गरीब के लिए, बस क्या शुक्र ही कर सकता है और इसके अलावा कुछ नहीं कर सकता।
सर, कभी सोचा था कि इस मुल्क के अंदर जिस इतनी कुर्बानियां दे के इस मुल्क को हासिल किया और आज ये हालात हो रहे कि गरीब आदमी को दो टाइम के खाने के लिए भी दर दर के ठोकरें खानी पड़ रही है, क्या कभी सोचा?
ठोकरें तो खानी पड़ेंगी ना सर।
क्योंकि आप जुल्म जो करते हो,
क्या करते हैं?
मजदूरी।
अच्छा, ज़बरदस्त। बात करने का पर्पस ये कि अगर आज इंडिया पाकिस्तानी लोगों को सिटीजनशिप दे दे, अपनी मुल्कियत की दे दे कि आप यहाँ पर आ जाओ पाकिस्तान छोड़कर, तो क्या यहाँ से अब हमारे लोग जाएंगे वहाँ पर रहने के लिए?
नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे। इंडिया ने आज एसीसी एक बिल पास किया, सीएए बिल पास किया, और जिसका जिसका मकसद है कि दुनिया से, पाकिस्तान के अंदर से, नेपाल के अंदर से और बांग्लादेश के अंदर से जितने भी हिंदू, सिख, ईसाई रहते हैं, उनको उन्होंने मौका दिया कि भाई आप अब अपने मुल्क को छोड़कर हिंदू, सिख, ईसाई हिंदुस्तान जा सकते हैं। तो पाकिस्तानी हिंदू बड़े खुश हो रहे हैं कि भाई हम जाएंगे हिंदुस्तान।
भाई पाकिस्तानी हिंदू जो है वो उनका तो उधर मुल्क है, हमारा तो पाकिस्तान मुल्क है, हम तो नहीं जाएंगे उधर।
तो पाकिस्तानी हिंदू क्यों जा रहे हैं? पाकिस्तानी हिंदुओं का मुल्क नहीं है ये?
भाई वो उनके उधर रिश्तेदार हैं, उनके उधर बरादरी है, वो शादी ब्याह के लिए जाते हैं उधर पासपोर्ट बनवा कर।
हाँ, तो हम भी तो देखेंगे तो हमारा भी पास सारा तो इंडियन है ना।
नहीं ना, हमारे तो कोई रिश्तेदार उधर है ही नहीं इंडिया में,
किधर नहीं है सर? अगर देखें बहुत सारे लोगों के रिश्तेदार अभी भी वहां पर रहते हैं, वो कहते हैं कि हमारा मुल्क पाकिस्तान सही है, हम हिंदुस्तान नहीं जाएंगे।
तो वो नहीं ना जाते।
तो ये हिंदू क्यों जा रहे हैं छोड़ के?
तो हिंदू तो उनका उधर इंडिया ज़्यादा है ना
तो ज्यादा हुए तो क्या हुआ, तो चले जाएंगे।
भाई। इधर देखे पांच उंगलियां ना, चार बनिस्बत जो है ना वो इधर पाकिस्तान में है।
मैं आपको वीडियो दिखाऊं?
मैं वीडियो सब मैंने देखी हुई है।
मैं आपको वीडियो अभी दिखाता हूँ, ये देखें जरा, ये देखें, ये हिंदू हैं, जोधपुरी हिंदू हैं, जो कि यहाँ पर ये देखें किस तरह खुशी से डांस कर रहे हैं कि भाई अब हम इंडिया जाएंगे।
हाँ तो वो अपना मतलब खुशी मना रहे हैं, अपने रिश्तेदारों के पास जाएंगे, बहन भाइयों को जाकर मिलेंगे।
अच्छा,
वो इंडिया वाले तो पाकिस्तान आने के लिए पासपोर्ट नहीं बना कर देते उनको, इसलिए ये पाकिस्तान वाले कहते हैं कि ठीक है आप जाना चाहते हो तो चले जाओ। जैसे ये अफगानिस्तान वाले गए हैं,
पाकिस्तान में भी पाकिस्तानी वीज़ा दे देते हैं इजीली।
पाकिस्तान इजीली वीज़ा दे देंगे कि उनका अपना मुल्क है, वो जाएं उधर अपने मुल्क में, हमारा मुल्क छोड़ें।
अच्छा,
हाँ
ये माइंडसेट देख रहे हैं, ये है वो जहरीलिया माइंडसेट। सोचिए सोचिए, अब इधर वाले हिंदू उठ के कह दें कि जाओ पाकिस्तानी यार, जाओ, मुसलमानों को कह दे जाओ पाकिस्तानी, अब सोचिए क्या फील करेगा वो, क्यों जाएगा पाकिस्तान भाई वो? हाँ, जिसको मन करे पाकिस्तान जाने का वो चले जाओ भाई, लेकिन वो देखो, वो तो कहते हैं कि उनका मुल्क है, हिंदुओं का ये मुल्क नहीं है। समझ रहे हैं आप?
बस पक्की बात है सर, यहाँ पर वीज़ा नहीं, हमारे मुल्क में वीज़ा नहीं देते, वहाँ से कोई आना चाहे तो दोनों मुल्क नहीं देते वीज़ा।
पक्की बात है। तो वो तो यही तो मसला है, यही तो मसला है कि उधर से जो पाकिस्तानी है वो इधर आना चाहता है, वो इंडिया वाले देते नहीं है वीज़ा।
तो क्या हमारे मुल्क के, हमारी गवर्नमेंट क्या इजाज़त देगी जो हमारे लोग हैं, हमारे जो सिख कम्युनिटी, हिंदू कम्युनिटी, ईसाई कम्युनिटी है, क्रिश्चियंस कम्युनिटी को जाने देंगे इंडिया?
भाई हिंदू जो हैं, सिख जो है, वो इंडिया जा सकते हैं, उनका अपना देश है वो।
अच्छा, बिल्कुल सही हो गया।
हाँ।
आप एक मिनट आगे आएंगे, एक मिनट आइए, आगे आइएगा। क्या लगता है कि आपको जो पाकिस्तान के अंदर हिंदू मौजूद हैं, अगर वो इंडिया जाना चाहें तो क्या आप जाने देंगे, इजाज़त देंगे उन्हें?
नहीं नहीं जी।
क्यों नहीं जाने देंगे?
नहीं सर जाने देंगे।
हाँ जी,
नहीं जाने देंगे, मैंने बाहर आगे
उन्हें जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए पाकिस्तान छोड़ के?
नहीं नहीं
नहीं जाना चाहिए। क्यों?
मैंने ਅੱਗੇ ਬੁਖਾਰ ਚੜ੍ਹਿਆ ਪਿਆ ਵਾ।
बुखार बुखार। आपका नाम?
जिशान अख्तर।
जबरदस्त। सर, बात करने का पर्पस ये है कि क्या कहना चाहेंगे, क्या हमारे मुल्क पाकिस्तान में हमारे जो माइनॉरिटीज़ हैं, जो नॉन मुस्लिम्स हैं, वो खुश हैं?
नहीं खुश।
नहीं खुश।
नहीं खुश।
आपको क्या लगता है?
नहीं खुश हैं।
जो नॉन मुस्लिम है, जो मुसलमान नहीं है, जो
कोई भी नहीं खुश, मुसलमान भी नहीं खुश तो नॉन मुस्लिम भी नहीं खुश।
क्यों नहीं खुश?
परेशान है, महंगाई से तंग है।
अच्छा, अगर आज हमारा पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान ये ऐलान कर दे कि भाई हमारे जितने भी पाकिस्तान के लोग हैं उनके लिए मैं वीज़ा फ्री एंट्री देता हूँ या उनको सिटीजनशिप देता हूँ अपनी, तो क्या यहाँ से हमारे लोग छोड़कर जाएंगे हिंदुस्तान?
परेशानी है। नहीं नहीं नहीं, जाते तो नहीं है इंशाल्लाह।
बिल्कुल नहीं जाएंगे?
नहीं जाएंगे इंशाल्लाह।
अच्छा, आपको क्या लगता है जाएंगे?
नहीं जाएंगे।
तो है, मैं इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा।
ठीक हो जाएगा?
ठीक हो जाएगा।
उन्होंने अभी जो यहाँ पर नॉन मुस्लिम्स हैं जैसे कि सिख, हिंदू, ईसाई, उनके लिए उन्होंने सिटीजनशिप निकाली है। उन्होंने कहा कि जो भी पाकिस्तान के अंदर जो हिंदू है, सिख है, ईसाई है, वो अगर हिंदुस्तान आना चाहे तो वो आ सकता है। तो क्या हमारे यहाँ से जो माइनॉरिटीज है वो जाएंगे वहाँ?
नहीं जाएंगे इंशाल्लाह, नहीं जाएंगे।
जाएंगे।
पाकिस्तान तो बहुत प्यारा मुल्क है, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे।
तो आप कह रहे थे कोई
जो जो महंगाई है बर्दाश्त करेंगे, जाएंगे नहीं, नहीं नहीं जाएंगे।
जाएंगे, अच्छा, यहाँ पर एक छोटी सी वीडियो दिखाना चाहूँगा आपको। ये देखें, वीडियो में तो कुछ और हो रहा है। ये जब ऐलान किया उन्होंने कि भाई हिंदू हिंदुओं को, सिखों को, ईसाइयों को हम सिटीजनशिप देंगे, हिंदुस्तान ने कहा है, तो ये देखें यहाँ पर हमारे पाकिस्तानी हिंदू भाई कितने ज़्यादा खुश हो रहे हैं। ये देखें, कह रहे हैं कि हम इंडिया जाएंगे।
बहरहाल खुश तो हुए होंगे, बहरहाल जाएंगे नहीं।
छोड़िए, पहली चीज़ कि इस वीडियो को सुधारना पड़ेगा मुजम्मिल भाई। आप ये करेक्शन करिए कि ये पाकिस्तान में मौजूद हिंदू नहीं हैं। मैं फिर कह रहा हूं, आप समझ रहे हैं कि आप कितना बड़ा आपने डेंजरस काम किया है वहां के हिंदुओं के लिए, जो नहीं भी आना चाहते होंगे भारत ना, अब उनके ऊपर आपने खतरा बढ़ा दिया, क्योंकि वो भारत के राजस्थान के जोधपुर में मौजूद पाकिस्तानी रिफ्यूजी हिंदू हैं जो पाकिस्तान से ऑलरेडी भागकर भारत आ चुके हैं। वो रिफ्यूजी जश्न मना रहे हैं कि अब हमें नागरिकता मिल जाएगी, अब हमें रिफ्यूजी स्टेटस नहीं रहेगा, हम नागरिकता ले सकते हैं, भारत के शहरी बन जाएंगे। वो पाकिस्तान में नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, पाकिस्तान नेपाल इसमें नहीं है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, यहां पर जो परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज हैं, जिनके ऊपर जुल्म होता है, उनके लिए यह किया गया है। यह क्लियरिटी होनी चाहिए, सबके लिए नहीं है ये। जो परसिक्यूटेड है, जिनके ऊपर जुल्म हो रहा है, उनके लिए किया गया है। तीसरी बात, पाकिस्तान में हिंदुओं के साथ क्या होता है आप इसे अंदाजा लगा सकते हैं। मैं आपको एक बुजुर्ग की बात सुनवाता हूं, वो क्या कह रहे हैं, और मैं आपको एक पाकिस्तानी हिंदू लड़की की भी बात सुनवाता हूं कि वो क्या कह रही है। सुनिए,
So, I am a Pakistani Hindu, and I want to tell you something about my experience to my Muslim friends and to my Hindu friends, right? When I was little, like elementary, middle school, I was told every single day to convert to Islam. Every single day. And I can put my hands on Shiv Bhagwan right now. I was told to convert. My brother was bullied. Brother was hit. My brother was forced to eat beef. Um, so, and yeah, they would try to put beef in my food too, but I was too smart for that. Um, so, you know, I didn't say anything at that time because I was really scared. We were a minority. You are a minority religion. You're not gonna say anything, right? I did learn another thing from that experience was that people will use religion to hate on communities, 'cause I was also called a kafir, right? I don't care. Yeah, I'm a kafir. I don't follow your religion. Like, duh. Like, do you think I don't know what a kafir means? Like, I'm born in Pakistan. And here's one more thing I want to address because people are so stupid. You know I'm a Pakistani Hindu. So I know about, I have read the Quran. I know about the Islamic teachings. I was in a Catholic school, a Hindu, and I was forced to learn the Quran. And you know why? That because they said I was not going to pass the 10th grade, 11th grade, or get into the board exams. I would have to give the board exams for, like, you know, the Islamic teachings, whatever. So I was forced to learn it. So when you guys tell me at this age in America, I'm still, <laughs> by the way, I'm still being asked to convert in America. So when you're telling me to convert, a Pakistani Hindu to convert, do you think I don't know? Do you, do you think I don't know your religion? I know your religion. I know the fundamental aspects of it. I respect that you follow it. But let me make it very clear that I will never, ever follow your religion. And that is how, that is the <laughs> most utmost respect. That is with utmost respect. I will never follow your religion. Okay? 'Cause I just don't believe in anything that is taught there. And that's fine. People can have different beliefs, right? Right? Religion is not about compulsion. That is one of the things in there. <sighs> Compulsion is what I felt in that country. So no, I will, I don't believe in the fundamental aspects of it.
सुन लिया आपने, ये है सच्चाई। तो जो ये दावा करते हैं कि पाकिस्तान में माइनॉरिटीज के साथ हम अच्छा सलूक करते हैं, उनके मुंह पर यह तमाचा है, पहली बात।
अब आते हैं कि जी पाकिस्तान पर इसका क्या असर पड़ेगा। जी पाकिस्तान को क्यों चिंता होने की जरूरत, उसके लिए तो अच्छा है, वो तो चाहते हैं कि सारे नॉन मुस्लिम हट जाएं यहां से, तो आपके लिए तो और बेहतर है। जैसे आपने कानून बनाकर, आपने कानून बनाया और 17 लाख अफगानी थे आपके, मुसलमान ही थे, दूसरे धर्म के भी नहीं थे, उनको आपने लात मारकर अफगानियों को भगा दिया वहां से, जो कई सालों से 35-35, 40-40 साल से पाकिस्तान में रह रहे थे, उनको तो भगा दिया आपने। और आप जब मुसलमानों का भला नहीं कर सके तो आप कह रहे हैं कि आप हिंदुओं का भला करेंगे, सिखों का भला करेंगे, ईसाइयों का भला करेंगे, क्या भला करेंगे आप भाई? तो कम से कम उन बेचारों को जो जुल्म सह रहे हैं उनको तो आस तो मिली कि चलो कम से कम पड़ोस के देश में जाके शांति से तो रहेंगे। तो इस वीडियो को ठीक करिए, आप जो भी करना है करिए। ये आपने बहुत डेंजरस काम किया है, बहुत डेंजरस। अब जान में के किया है या अनजान में किया मुझे नहीं पता, लेकिन बहुत डेंजरस काम किया आपने। दर्शक आप बताएं क्या मैं गलत कर रहा हूं क्या? जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।